प्रदूषण की रियल टाइम इंफॉर्मेशन के लिए आज ही Skymet AQI app download करें और अपनों की सेहत का रखें ख्याल।
नमस्कार, Skymet Weather में आपका स्वागत है। मैं हूं महेश पलावत। यह है देश भर का मौसम अपडेट और पूर्वानुमान। तो जो वेलमार्क लो प्रेशर एरिया था वो कमजोर होकर के लो प्रेशर एरिया में तब्दील हो गया है और वो मध्य प्रदेश के उत्तर पश्चिमी इलाकों में और उससे सटे हुए राजस्थान के आसपास देखा जा सकता है। और जो बारिश की गतिविधियां थीं, जो पूर्वी भारत की अगर बात करें तो गंगे पश्चिम बंगाल और ओडिशा में कल के जो बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी देखने को मिली। अब धीरे धीरे इन इलाकों में कमी आ गई है, बारिश काफ़ी कम हो जाएगी क्योंकि ये जो वेदर सिस्टम है आगे बढ़ गया है और मानसून की जो ट्रफ लाइन है वो भी अब उत्तर की तरफ सरक गई है। तो बारिश की गतिविधियां अब जो पश्चिम बंगाल है उसमें हल्की हो जाएंगी, लेकिन सब हिमालयन वेस्ट बंगाल और सिक्किम में थोड़े से इसमें वृद्धि देखी जा सकती है। झारखंड के साथ साथ बिहार के कुछ इलाकों में भी बारिश की गतिविधियां अब बढ़ सकती हैं। हालांकि भारी से अति भारी बारिश होने की संभावना नहीं है, लेकिन फिर भी कई जिलों में मॉडरेट शावर्स हो सकते हैं। जमशेदपुर, चाईबासा, धनबाद, खूंटी, रांची, डाल्टनगंज, इन सारे इलाकों में बारिश की गतिविधियां थोड़ी सी बढ़ेंगी। और उसी तरह बिहार में भी पूरे जो बिहार के इलाके हैं जैसे कि भागलपुर, पूर्णिया, खगड़िया और कटिहार, गया, पटना, बेगूसराय, इन सारे इलाकों में लाइट टू मॉडरेट रेन हो सकती है। सब हिमालयन वेस्ट बंगाल में भी और पूर्वोत्तर राज्यों में भी बारिश की गतिविधियों में कुछ वृद्धि होगी, यानी कि जो पहले काफ़ी ज़्यादा कम बारिश थी उसमें कुछ इजाफा होने की संभावना नजर आ रही है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी अब बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी, जो अगले 24 से 48 घंटों तक अच्छी रहने की संभावना है। हालांकि बहुत ज़्यादा भारी बारिश की संभावना नहीं है, लेकिन जो वेदर एक्टिविटी ना के बराबर हो रही थी तो अब मॉडरेट शावर्स कुछ इलाकों में हो सकते हैं। एक दो जगह पर इंटेंस स्पेल भी देखे जा सकते हैं। अब उत्तर भारत की अगर बात करें तो जो उत्तर प्रदेश के पश्चिमी और मध्य जिले हैं, बरेली, नजीबाबाद, सहारनपुर, इन सारे इलाकों से लेकर के मुजफ्फरनगर, बहराइच, लखीमपुर खीरी, यहाँ से लेकर के जो लखनऊ, कानपुर, औरई, ये सारे इलाके हैं, अलीगढ़, आगरा, मथुरा, एटा, मैनपुरी, बुलंदशहर, इन सारे इलाकों में बारिश की गतिविधियां बढ़ने वाली हैं और ये अगले दो दिनों तक जारी रहेंगी। हालांकि कुछ इलाकों में तेज बारिश की संभावना भी नजर आ रही है। दिल्ली एनसीआर में आज अच्छी बारिश की संभावना हमें नजर आ रही है और जो अगले एक दो दिनों के दौरान छुटपुट बारिश की गतिविधियां उसके बाद भी जारी रहेंगी। हरियाणा और पंजाब के जो पूर्वी जिले हैं उन इलाकों में लाइट टू मॉडरेट रेन हो सकती है। उत्तराखंड में कुछ इलाकों में भारी बारिश हो सकती है। हिमाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश होगी और उसी तरह से जम्मू कश्मीर और लद्दाख में भी हल्की बारिश की संभावना नजर आ रही है। लेकिन पंजाब और हरियाणा के जो पश्चिमी जिले हैं वो लगभग शुष्क बने रहेंगे। उस इलाके में बारिश की संभावना काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी लोकलाइज्ड वेदर एक्टिविटी यानी कि छोटी मोटी बौछारें से इनकार इस इलाके में नहीं किया जा सकता। उत्तर पश्चिमी राजस्थान जैसे कि श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू, बीकानेर, पिलानी, झुंझुनू, इन इलाकों में बारिश की गतिविधियां ना के बराबर होंगी और अगर हुई तो बहुत ही हल्की बारिश होगी। तो अब बात करते हैं मध्य भारत की। तो मध्य भारत में भी क्योंकि जो आपने देखा था कि वेलमार्क लो प्रेशर, पहले डिप्रेशन था, वेलमार्क लो बना, अब लो प्रेशर एरिया बन गया और ये थोड़ा सा उत्तर की और उत्तर पश्चिम की तरफ सरक गया। तो अब जो दक्षिणी जिले हैं छत्तीसगढ़ के और मध्य प्रदेश के, उन इलाकों में बारिश की गतिविधियां बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगी, लाइट रेन ही रहेगी। विदर्भ, मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र, इन इलाकों का मौसम लगभग शुष्क हो जाएगा, बारिश ना के बराबर होगी। कोंकण एंड गोवा में, मुंबई और उसके आसपास के इलाकों में भी बारिश की गतिविधियों में बहुत ज़्यादा कमी आने वाली है। गुजरात में भी जो बारिश की गतिविधियां थी उसमें काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिलेगी, हालांकि कुछ इलाकों में हल्की और मध्यम बारिश जारी रह सकती है। साउथ ईस्ट राजस्थान में जैसे कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़ वगैरह, उदयपुर, राजसमंद, इन सारे इलाकों में हल्की बारिश या एक दो मॉडरेट स्पेल हो सकते हैं। पश्चिमी राजस्थान एक बार फिर शुष्क रहेगा, इस इलाके में बारिश की गतिविधियां अभी फिलहाल एक दो दिनों तक कम ही रहेंगी और मौसम लगभग शुष्क बना रहेगा इन सारे इलाकों में। अब बात करते हैं दक्षिण भारत की। तो दक्षिण भारत में भी क्योंकि कोई भी वेदर सिस्टम इस समय नहीं बना हुआ है, जो डिप्रेशन और लो प्रेशर एरिया थे जिसके प्रभाव से इन इलाकों में तेलंगाना वगैरह, कोस्टल आंध्र प्रदेश में बारिश हो रही थी और पुल इफेक्ट के कारण जो तटीय कर्नाटका और केरला में भी कुछ बारिश की गतिविधियां थी वो सारी कम हो जाएंगी। तो तेलंगाना लगभग शुष्क हो जाएगा, बारिश की गतिविधियां ना के बराबर होंगी और उसी तरह से आंतरिक कर्नाटका, कोस्टल कर्नाटका, रायलसीमा, तमिलनाडु और केरल, इन सारे इलाकों में बारिश की गतिविधियां बहुत ज़्यादा कम होने वाली हैं। जो पश्चिमी तट है जैसे कोस्टल कर्नाटका और केरल में हो सकता है कुछ इलाकों में लाइट रेन और एक दो मॉडरेट स्पेल हो जाए और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी हल्की से मध्यम बारिश ही देखने को मिलेगी और लक्षद्वीप में भी बारिश की गतिविधियां काफ़ी हल्की रहेंगी। कुल मिलाकर के दक्षिणी प्रायद्वीप में मानसून सबड्यूड बना रहेगा और बारिश की गतिविधियां बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलेंगी। Skymet Weather में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।